विरोध क्यों होना चाहिए जब भी कुर्मी जाति या कुर्मी समुदाय जो है वो अपनी मांग रखता है?
देखिए, कुर्मी mahato समुदाय पहले कभी भी आदिवासी या ST सूची में नहीं था। मणिपुर में जो हालात है, यहाँ भी वही स्थिति कुछ लोग बनाना चाहते हैं जो गलत है। कोलकाता हाई कोर्ट ने इसको असंवैधानिक भी बताया। उसके बावजूद इन लोगों ने रेल चक्का जाम किया। ये तो जोर जबरदस्ती वाली बात है कि हमको ST बनाना ही पड़ेगा। तो इधर आप ST भी बनना चाहते हैं, उधर आप ओबीसी का भी अधिकार लेना चाहते हैं, तो चाहते क्या हैं? जैसे झारखंड में jmm, उड़ीसा में बीजू जनता दल, बंगाल में टीएमसी, इन लोगों ने कुर्मी mahato को ST बनाने का एक सीजन दिया हुआ है, आग में घी डालने का काम करते हैं। और जो jmm जैसी पार्टी है, ये पार्टी खासकर झारखंड और बृहद झारखंड में आदिवासियों को बार बार गुमराह करती है। और jmm पार्टी को तो हम कहेंगे कि जब तक ये सोरेन खानदान का पतन नहीं होगा, आदिवासियों का उत्थान कभी संभव नहीं है।
नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। मैं शशि भूषण। एक बार फिर से आपने देखा है कि जो कुर्मी जाति है वो ST में दर्जा में शामिल करने के लेकर 20 सितंबर को झारखंड, बंगाल और उड़ीसा के अंदर उन्होंने रेल रोको आंदोलन शुरू किया था। हालांकि कोलकाता में हाईकोर्ट ने उस पर रोक लगाया तो बंगाल में ये आंदोलन नहीं हुआ, लेकिन झारखंड और उड़ीसा में हुआ। अब उसको लेकर आदिवासी संगठन जो हैं वो नाराज हैं और लगातार कल भी आपने देखा था कि कई संगठनों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस उनके खिलाफ किया था। आज हमारे पास आदिवासी सेंगल अभियान के सालखन मुर्मू जी हैं, वो भी इस पर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने रखा है। और ये लगातार उन लोगों में से हैं कि जब से कुर्मी समुदाय इस मांग को लेकर अपनी ST दर्जा में शामिल करने की मांग कर रहा, तब से उसमें मुखर विरोध ये कर रहे हैं और इनकी अपनी तर्क है। आज फिर उन्होंने इस मुद्दे को रखा है, तो बातचीत करते हैं सीधे। विरोध क्यों होना चाहिए जब एक तरफ आप कहते हैं कि लोकतंत्र में सभी को अपनी बात और मांग करने की ये है, संविधान मेरा अधिकार कर रहा, तो फिर दूसरी तरफ आप लोग इतना विरोध क्यों कर रहे हैं जब जब भी कुर्मी जाति या कुर्मी समुदाय जो है वो अपनी मांग रखता है?
देखिए, कुर्मी mahato समुदाय पहले कभी भी आदिवासी या ST सूची में नहीं था। और कुर्मी mahato जैसी जातियां, बड़ी जातियां, समृद्ध जातियां, जैसे कुर्मी mahato पूरे बिहार में हैं, यूपी में हैं और भी अनेक राज्यों में हैं। ये लोग आदिवासी बन जाएंगे तो भारत देश के लगभग असली आदिवासी जो तेरह करोड़ हैं, उनका क्या होगा? मणिपुर में जो हालात है उसका ही एक उदाहरण है कि असली आदिवासियों के ऊपर जो बड़ी समृद्ध जाति है, मैतई जाति, उनको ST बनाने के चक्कर में मरता क्या नहीं करता वाली स्थिति बन गई। यहाँ भी वही स्थिति कुछ लोग बनाना चाहते हैं जो गलत है। दूसरी बात, ये जो कुर्मी mahato हैं, कभी अपने को क्षत्रिय बोलते हैं, विनोद बिहारी mahato जी जो उनके पुराने बड़े नेता हैं, उन्होंने शिवाजी समाज का गठन किया। फिर यही कुर्मी mahato लोग झारखंड और भारत के नौ दस राज्यों में पेशा पंचायत कानून लागू है, उसको झारखंड हाईकोर्ट में इन लोगों ने चैलेंज किया था और 2 सितंबर 2005 को खारिज कराया कि पेशा पंचायत कानून के तहत क्यों आदिवासियों को सारा अधिकार मिलेगा। तो ये आदिवासी के विरोधी भी रहे हैं प्रमाणित तौर पर। तो इस समय कोलकाता हाईकोर्ट ने इसको असंवैधानिक भी बताया। उसके बावजूद इन लोगों ने रेल चक्का जाम किया, गुंडागर्दी किया, पुलिस प्रशासनों के साथ मारपीट किया और एक प्रकार से ये तो जोर जबरदस्ती वाली बात है कि हमको एसटी बनाना ही पड़ेगा। क्यों बनना चाहते हैं? आदिवासियों का जो आरक्षण है उसको लूटने के लिए।
आप भी तो समझ रहे हैं क्यों बनना चाह रहे हैं। आप इस बात को तो भली भांति, जैसे आपने कहा कि अगर वो आदिवासी बनते हैं तो आदिवासी के अधिकारों का हनन होगा, वही बात वो कह रहे कि सत्तर साल से हमारे अधिकारों का हम कहाँ हैं झारखंड में, झारखंड अलग हो गया ना, हमारा जनप्रतिनिधित्व है उसमें भी, स्थानीय निकायों में भी हमारा तो सब जगह से जो जनप्रतिनिधित्व है वो खत्म हो गया, सब कुछ आदिवासी कोटे में चला गया। तो हम इसी, आप इस बात को समझ रहे हैं कि ये सारी चीज़ें क्यों हो रही, सिर्फ इसीलिए हो रही कि हमें अधिकार और हमें भी वो चीज़ें मिलनी चाहिए, सत्ता में हिस्सेदारी।
देखिए, अधिकार लेने के लिए उनको ओबीसी का दर्जा दिया हुआ है। अभी नगर निकाय चुनाव होने वाले हैं, जब भी होंगे तो इनका जो कुर्मी mahato का एक सांसद है चंद्र प्रकाश चौधरी जी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर किया हुआ है कि नगर निकाय चुनाव जब भी होगा तो कुर्मी mahato को ओबीसी का आरक्षण मिलना चाहिए। तो इधर आप एसटी भी बनना चाहते हैं, उधर आप ओबीसी का भी अधिकार लेना चाहते हैं, तो चाहते क्या हैं? हमारा सीधा सीधा कहना है, इस मामले पर हमने माननीय प्रधानमंत्री जी को 28 अक्टूबर 2022 को एक पत्र भेजा। माननीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को हमने 21 जुलाई 2023 को पत्र भेजा। दोनों पत्रों का उद्देश्य यही है, ये लोग कभी भी एसटी में नहीं थे और इनका आचरण, व्यवहार, सोच, संस्कार एसटी जैसा नहीं है। तो इनको एसटी आदि बनाने के पहले पूरी तरह गंभीरता से विचार होना चाहिए, अन्यथा पूरे भारत देश के आदिवासी इसके खिलाफ उग्र आंदोलन कर सकते हैं। और हमने राष्ट्रपति महोदया को तो ये भी लिखा है कि अनेक पॉलिटिकल पार्टीज, जैसे झारखंड में jmm, उड़ीसा में बीजू जनता दल, बंगाल में टीएमसी, इन लोगों ने कुर्मी mahato को एसटी बनाने का एक ऑक्सीजन दिया हुआ है, आग में घी डालने का काम करते हैं वोट बैंक के लोभ लालच के लिए, अपनी राजनीति को चमकाने के लिए। तो ऐसी पार्टियों के चलते हम जो असली आदिवासी हैं, हमारे गले में तो फांसी का फंदा लटक जाएगा, हमारा नरसंहार हो जाएगा। तो हमने राष्ट्रपति महोदय से आग्रह किया कि अगले तीस साल तक किसी भी नई जाति को, समृद्ध जाति को ST का दर्जा देने का दरवाज़ा बंद किया जाए। पहले आदिवासियों के लिए एक कमेटी, एक कमीशन बनाई जाए कि पचहत्तर वर्षों में आदिवासियों को आरक्षण देने के बावजूद उनका तो विकास हो नहीं रहा है, विनाश ही हो रहा है। तो पहले उसके विकास का समीक्षा होनी चाहिए और आगे उनका एक ऐसा रोड मैप बने कि उनका अस्तित्व, पहचान, हिस्सेदारी का भी रक्षा हो, उनका विकास भी हो। नहीं तो ये बड़ी जातियाँ, समृद्ध जातियाँ अभी ST बन के जो कुछ भी मेरा बचा हुआ है उसको भी खा जाएंगे। तो ये तो पूरे देश में हमारा संविधान में जो रक्षा का मौलिक अधिकार है अनुच्छेद इक्कीस के तहत, मर्यादा के के साथ जीने का अधिकार, और जब से संविधान लागू है तब से हम लोग ST में हैं। ये कुर्मी mahato ना पहले थे ना अभी हैं। ये जोर जबरदस्ती दरवाज़ा तोड़ के घुसना चाहते हैं तो हम विरोध करेंगे।
चलिए, मेरा सवाल यहाँ पर दो है। एक तो आपने कहा कि जो यहाँ पर क्षेत्रीय पार्टियां हैं, उड़ीसा में बीजू जनता दल, टीएमसी और झारखंड में jmm, लेकिन जो कई आदिवासी संगठन कल भी, उनका तो सीधा सा आरोप इसमें सब बीजेपी का हाथ है, इसलिए कि तीन पाँच पाँच बार ये लोग रेल रोको आंदोलन करते हैं और एक भी केस नहीं होता, और बीजेपी जो है इस आंदोलन को एक तरीके से उन्हें ये कह रही है कि आप करो। तो यहाँ आरोप तो सीधे बाकी लोगों का ही है।
देखिए, जितने लोग कल प्रेस कॉन्फ्रेंस किए, मुझे पता है कोई jmm का है, कोई कांग्रेस का है, कोई और पार्टियों का है, और इसलिए बीजेपी पर ही इन लोग का आरोप है। लेकिन ज़्यादातर दोषीदार jmm पार्टी और कांग्रेस पार्टी इत्यादि हैं। बीजेपी को हम बेनिफिट ऑफ डाउट दे सकते हैं, इसलिए कि अभी दो महीने पहले करीब बारह जातियों को ST में शामिल किया गया, लेकिन कुर्मी को शामिल नहीं किया गया। जबकि कुर्मी जाति को ST बनाने का अनुशंसा अर्जुन मुंडा बीजेपी के मुख्यमंत्री जब थे 2004 में किया था। तो 2004 के बाद से लंबा समय 24 हो गया, तो बीजेपी चाहती तो इसको कर सकता था ना, नहीं किया। तो इस समय बहुत सारे जनसंगठन के नाम से जो कुर्मी का विरोध कर रहे हैं वो jmm और कांग्रेस का विरोध नहीं कर रहे हैं, उन्हीं पार्टियों के ये सब नेता हैं और उन पार्टियों के द्वारा आदिवासियों को कत्ल करने का जो काम हो रहा है, इसको छिपाकर ये अपना वह वही कराना चाहते हैं। उसी प्रकार आदिवासी स्वशासन पद्धति के नाम से माझी परगना मानकी मुंडा आदि हैं, ये भी गांव में चुप हैं, क्योंकि jmm पार्टी इनके लिए कहती है हम बाइक देंगे, घर बना के देंगे, महीना पैसा भी देंगे, तो ये लोग jmm पार्टी के दलाल और गुलाम की तरह आदिवासी समाज की हत्या में शामिल हैं। मैं कांग्रेस और बीजेपी को भी दोषीदार मानता हूं। कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी ने भारत के पार्लियामेंट में कम से कम तीन बार कहा कि कुर्मी mahato को आदिवासी का दर्जा दिया जाए, जो गलत है। बीजेपी वाले लोगों ने भी ऐसा किया है, लेकिन अभी तक उन लोगों ने कुर्मी को ST बनाने का अनुशंसा नहीं किया है। और ये जो केस नहीं हो रहा है तो केस पूरा हो रहा है। इस बार तो बहुत केस हुए, बहुत दफा लगाए गए। तो हमारा इतना ही कहना है कि कुर्मी mahato मूलवासी के रूप में, ओबीसी के रूप में झारखण्ड में रहे, अन्यथा ये आदिवासी समाज को भड़काने का काम कर रहा है। और आदिवासी समाज के लिए मरता क्या नहीं करता वाली स्थिति मणिपुर की तरह बन सकता है। और ये केवल झारखण्ड का मामला नहीं है, हम कोशिश करेंगे पूरे भारत के तेरह करोड़ आदिवासी जो पचहत्तर सालों से ST का दर्जा प्राप्त हैं, उनके सामने ये करो या मरो की स्थिति है। ये छोटी बड़ी बात नहीं है। और जो jmm जैसी पार्टी है, ये पार्टी खासकर झारखण्ड और बृहद झारखण्ड में आदिवासियों को बार बार गुमराह करती है। और jmm पार्टी को तो हम कहेंगे कि जब तक ये सोरेन खानदान का पतन नहीं होगा, आदिवासियों का उत्थान कभी संभव नहीं है। और यही लोग आदिवासी समाज को गुमराह करके रखे हैं। मारंगबुरु को बेच दिया, संताली भाषा को राजभाषा नहीं बनाते हैं, कुर्मी को आदिवासी का अनुशंसा कर दिया, और इसी प्रकार C N T S P T कानून का भी हत्या करते हैं। पिता पुत्र नाम बदल के जमीन खरीद रहे हैं। हेमंत सोरेन नाम लिखता है हेमंत कुमार सोरेन, पिता का नाम शिबू सोरेन की जगह शिव सोरेन। और इसी मामले को लेकर अभी हेमंत सोरेन ईडी के पास जाने से डर रहे हैं, आखिरी दम तक कोशिश कर रहे हैं कि भाई हम बच जाएं, लेकिन ऐसा नहीं होगा।
बचाव हो जाए जी।
आज नहीं तो कल उनको जाना पड़ेगा, क्योंकि तथ्यों के साथ उनका मामला कोर्ट के सामने आए।
ये ठीक है, अलग विषय, हम लोग इसी पर रहते हैं, कुर्मी पर। मेरा सवाल है, जैसे आपने कहा कि कुर्मी जो है मूलवासी है यहाँ का, तो जब झारखण्ड अलग हुआ तो मूलवासी और आदिवासियों के लिए हुआ, तो आदिवासियों का उनका कहना है कि भाई आपको तो हक मिल गया, लेकिन हम मूलवासी कहाँ हैं? तो जब हम अपने अधिकारों का ये कर रहे हैं, ना हमें प्रतिनिधित्व मिलेगा, ना हमें स्थानीय स्तर पर ये मिलेगा। तो अगर हम झारखण्ड अलग हुआ आदिवासी और मूलवासी के और हमें अधिकार ना मिला, अगर हम अपने अधिकार मांग रहे हैं तो उसमें आपका विरोध क्यों होना चाहिए? नहीं लगता है कि अन्यायपूर्ण बात है?
देखिए, झारखंड के विधानसभा में इक्यासी एमएलए का सीट है, जिसमें 28 सीट आदिवासी के लिए आरक्षित है।
जी।
तो समझ लीजिए बाकी 50 सीट अनारक्षित है, उसमें 10 सीट एससी एससी के लिए निकाल दीजिए, जो नौ हैं, तो 40 सीट तो बाकी रह गया।
तो उसमें बाकी केवल आदिवासी अकेले नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, आदिवासी के लिए 28, शेड्यूल कास्ट के लिए 9, तो कुल मिला के आप उसको 40 मान लीजिए।
हाँ। चालीस, लेकिन चालीस बचा तो उसमें अकेले नहीं है।
40 बचा तो 40 बचा तो उसमें मूलवासी mahato लोग का पूरा स्थान है, वो लोग उस सीट को ले सकते हैं। हम आदिवासी उसमें उनको मदद करेंगे, वो हमको इसमें मदद करें। तो ये जो फॉर्मूला होगा फिफ्टी फिफ्टी का, तो उसको कहाँ हम दरकिनार करना चाहते हैं? भाई झारखंड को आदिवासी मूलवासी मिल के मांगे थे, बाकी लोगों ने विरोध किया था। तो अभी भी केवल 28 या 30 सीट आदिवासी के लिए है, तो बाकी 50 सीट तो मूलवासियों के लिए है, उसमें एससी भी है, mahato भी है, बाकी जाति भी है। तो ऐसा करके उनको भी पूरा न्याय और अधिकार मिलेगा। लेकिन आदिवासी बन के वो लेना चाहते हैं तो हमारी समझ ठीक।
नहीं, वो चाहते हैं जैसे आपके लिए आरक्षित हो गया, उनके लिए भी सीट झारखंड में आरक्षित हो जाए।
वो मु-, वो मुद्दा तो देश का मुद्दा है। जैसे ओबीसी आरक्षण, अभी 27% नौकरियों में आरक्षण है, एमएलए नहीं, यहाँ की बात अलग है, यहाँ तो सब चीज़ गोलमाल है।
लेकिन यहाँ चौदह है।
पहले बाबूलाल मरांडी जी ने 73% आरक्षण घोषित किया था, उसके बाद हेमंत सोरेन ने 73 को 74 बना दिया, लेकिन इनका झुनझुना कहीं क्षमता नहीं है। तो हमारा ये कहना है ओबीसी जातियों को नौकरी में भी आरक्षण मिले, एमएलए एमपी में भी मिले, देश भर में मिले, ये पार्लियामेंट का मुद्दा है, ये चाहेंगे तो कर सकते हैं। लेकिन यदि कुर्मी mahato झारखंड में हम हर हालत में आदिवासी बनेंगे, संविधान कानून तोड़ के बनेंगे, गुंडागर्दी करके बनेंगे, तो भाई आदिवासी को भी सोचना पड़ेगा ना। ऐसा करके ये पूरे झारखंड के माहौल को ये हिंसक बनाना चाहते हैं, जो ठीक नहीं है। बल्कि हमें मिलकर एक माध्य रास्ता अपनाना चाहिए कि आदिवासी को भी हिस्सा मिले, kudmi mahato को भी हिस्सा मिले, और ये काम संभव है। हम इसमें साथ देने के लिए तैयार हैं।
ठीक है, साथ देने के लिए तैयार हैं। जब भी आप लोग विरोध करते हैं तो एक आवाज़ उठती है कि फिर जो आदिवासी दूसरे धर्म में चल रहे हैं उनकी डिलिस्टिंग क्यों ना हो। कल भी आपने देखा था कि जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ तो उसमें से अगर 2000 कमेंट आया तो 1000 आदिवासियों पर ही हमला था कि आप जो आदिवासी समुदाय है आज तो वो क्रिश्चियन धर्म अपना लिया, फिर उसे आदिवासी का स्टेटस क्यों मिलना चाहिए?
देखिए, इस पर मैंने पहले भी कहा है कि कोई आदिवासी यदि प्रकृति पूजा धर्म को अर्थात सरना धर्म छोड़ के किसी भी और धर्म में जाता है तो उसकी भाषा संस्कृति, उसका पूजा पाठ, उसका रहन सहन, सोच संस्कार, उसका ईश्वर बदल जाता है, इतिहास बदल जाता है, वो जड़ों से कट जाता है और आदिवासी होने के लक्षण उसके समाप्त हो जाते हैं। इसलिए हमारा मानना है कोई आदिवासी यदि अपने प्रकृति पूजा धर्म को छोड़ देता है और हिंदू, मुसलमान, ईसाई आदि बन जाता है तो उसको फिर आदिवासी का लाभ लेने या आदिवासी बनने का अधिकार स्वतः समाप्त हो जाता है। और उस पर यदि भारत सरकार डीलिस्टिंग का कोई कानून बनाती है तो हम उसके समर्थन में।
लेकिन आप तो बोलते हैं, लेकिन बाकी लोग चुप्पी साध लेते हैं।
बाकी लोग चुप्पी इसलिए साधते हैं क्योंकि उनको राजनीति करना है। मुझे वोट और राजनीति से ज़्यादा मतलब नहीं है, मुझे मतलब है आदिवासियों के अस्तित्व, पहचान, हिस्सेदारी को बचाने से। और इसलिए बाकी नेता जो कुछ भी ढुलमुल बात करते हैं ना, वो एक प्रकार से आदिवासियों के साथ अन्याय करते हैं।
तो आप सुन रहे थे कुर्मी जो समाज, कुर्मी जाति जो ST में शामिल करने को लेकर अपनी मांग कर रहा है, उसको लेकर लगातार जो है अलग अलग आदिवासी संगठन विरोध कर रहे हैं। आज ये सिंगल अभियान का प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सालखन मुर्मू को सुना। हालांकि पहले भी इन बातों पर कई तरीके से जोरदार अपनी विरोध जता चुके हैं। आज फिर उन्होंने इस बात पर, इसलिए कि फिर कल आपको पता ही है, कल झारखंड के जो मुख्य सचिव हैं वो वार्ता के लिए बुलाए हैं। क्या कुछ उससे निकल कर आएगा नतीजा वो तो कल का वक्त बताएगा, लेकिन आज यही है कि जो आदिवासी तमाम संगठन है इसको लेकर तेजी से अपना विरोध जता रहे हैं। अपने सहयोगी श्री राममूर्ति के साथ शशि भूषण, सोशल संवाद न्यूज़ झारखंड।